Well good morning friends, welcome to our study channel move on study. तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के सामने आकांक्षा स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के द्वारा जो पेपर कंडक्ट करवाया गया था फ्रेंड्स, मैं उसका आंसर लेके आया हूँ। तो फ्रेंड्स, आप लोग हमारे चैनल के साथ मिला सकते हैं। किसी गोलीय दर्पण की फोकस दूरी और उसकी वक्रता त्रिज्या का अनुपात क्या है? तो सिंपल में फ्रेंड्स आप लोग जानते होंगे एफ का फॉर्मूला क्या होता है, F equal to R by two होता है। तो वैसे आप लोग यहाँ पे ये भी निकाल सकते हैं two F equal to R. तो फ्रेंड्स अगर एफ और आर का कॉम्बिनेशन लिखना चाहते हैं तो देखिए आप लोग वन बाय दो लिख सकते हैं, क्लियर है। तो वही आप लोग फ्रेंड्स क्वेश्चन पूछ रहा था, यानी कि इसका रेशियो क्या है वन रेशियो दो, तो इसका ऑप्शन नंबर बी हो गया, यानी इसका right answer option number B हो गया। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछ रहा, किसी वस्तु को एक अवतल दर्पण जिसकी फोकस दूरी 15 सेंटीमीटर से 30 सेंटीमीटर दूरी पर रखा गया तो प्रतिबिंब क्या होगा। फ्रेंड्स इसे आप लोग दर्पण सूत्र से अगर सॉल्व करेंगे तो इसका राइट आंसर आएगा वास्तविक और आवर्धित, क्लियर है। यानी कि इसका भी अगर आप लोग वैल्यू निकालेगा तो 30 सेंटीमीटर आएगा, क्लियर है, और वो वास्तविक में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी उत्तल लेंस द्वारा बना हुआ प्रतिबिंब आभासी, सीधा और बिंब से बड़ा वस्तु की स्थिति अवश्य होगी। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा, फोकस और प्रकाशीय केंद्र के बीच में अगर रखते हैं तो, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की हम लोग मूव ऑन करते हैं। देखिए, किसी अवतल लेंस द्वारा वस्तु का प्रतिबिंब हमेशा होता है, तो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ किसी वस्तु द्वारा अवतल लेंस की जो प्रतिबिंब होता है हमेशा आभासी और छोटा होता है, ऑप्शन नंबर थर्ड होगा। नेक्स्ट, एक बीम को 10 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस के सामने 20 सेंटीमीटर दूरी पर रखा गया तो प्रतिबिंब क्या होगा। तो फ्रेंड्स इसे अगर आप लोग सॉल्व करते हैं तो इसका right answer option number B आएगा, ऑप्शन नंबर बी आएगा, यानी वास्तविक और एक ही आकार का होगा, क्लियर है। इसे आप लोग न्यूमेरिकल के तौर पे सॉल्व किए होंगे। नेक्स्ट, कभी कभी वृद्धावस्था में लोगों का क्रिस्टलीय आंख का लेंस अस्पष्ट तथा धुंधला हो जाता है, इस दशा को क्या कहते हैं? तो इसका जो राइट आंसर हो फ्रेंड्स मोतियाबिंद होगा, मोतियाबिंद होगा। And next question is now, देखिए क्या लिख रहा, मानव के दो नेत्रों द्वारा क्षैतिज दृष्टि क्षेत्र लगभग होता है, तो दो नेत्रों के द्वारा क्षैतिज दृष्टि क्षेत्र जो होता है वह 180 डिग्री होता है, 180 डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन, आंख में प्रवेश करता हुआ प्रकाश की मात्रा किसके द्वारा नियमित और नियंत्रित होती है? तो काफी इजी क्वेश्चन था ये, पुपिल के द्वारा होगा, यानी कि पुतली के द्वारा होगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी वस्तु के लेंस की फोकस दूरी में परिवर्तन की क्रिया किसके द्वारा होती है? तो देखिए लेंस की फोकस दूरी में, तो लेंस की फोकस दूरी में जो परिवर्तन जो होता है वह, ये तो मैं बता दिया था, पुतली के द्वारा होता है, क्लियर है। सॉरी ये दूरी में परिवर्तन हो रहा, तो फ्रेंड्स का जो राइट आंसर होगा सिलियरी पेशियां होगा बल्कि, क्लियर है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के मूव ऑन करते हैं, देखते हैं क्या लिखा। जब प्रकाश की किरण एक प्रकाशीय रूप से सघन माध्यम से विरल माध्यम में गुजरता है तो क्या होगा? मैं आप लोगों को ट्रिक में बताया था, तो अभिलंब से दूर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सही है? तो फ्रेंड्स ये फॉर्मूला पेस्ट पे दे दिया था, क्लियर है? तो आप लोग सिंपल वे में आप लोग जानते होंगे, देखिए आप लोग फार्मूला अगर आप लोग पढ़ोगे जूल इजकल टू क्या होता है, कूलॉम इंटू वोल्ट होता है, क्लियर है? यानी कि आप लोग ये V equal to W by T पढ़े होंगे ना, तो उसके आधार पर लोग बना सकते थे। तो चलिए आंसर नेक्स्ट क्वेश्चन, दो प्रतिरोध R1 तथा R2 समांतर में जोड़े गए हैं तो संयोजन का तुल्य प्रतिरोध क्या होगा? तो आप लोग क्या कीजिए फ्रेंड्स, इससे हम लोग सॉल्व करते हैं। देखिए one by R one plus one by R two कीजिए, तो इससे अगर हम लोग सॉल्व करते हैं तो देखिए क्या आएगा, R two into R one equal to यहाँ पे अगर होगा तो R two plus R one. अब देखिए ये समतुल्य बोल रहा है तो इसको इन्वर्स कर देंगे, यानी कि R two R one by R one plus R two होगा, यानी इसका right answer option number third होगा, यानी जिन्होंने ऑप्शन नंबर थर्ड किया उनका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन is now, जब एक सॉरी जब आई एम्पियर की धारा किसी आर प्रतिरोध के आर पर टी सेकेंड में चलाई जाती है तो उत्पन्न उष्मा की मात्रा क्या होगा? तो फ्रेंड्स एच इक्वल टू हम लोग जानते हैं क्या होता है, I square R T, I square R T, तो ऑप्शन नंबर वन हो गया, सॉरी जूल में होगा इसका आंसर, तो इसका right answer option number third होगा। नेक्स्ट, प्रतिरोधकता का ऐसा ही मात्रा क्या होता है? तो फ्रेंड्स प्रतिरोधकता का ऐसा मात्रा ओम मीटर होता है। वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन, घरेलू विद्युत उपकरणों को एक दूसरे में संयोजित किया जाता है, तो घरेलू विद्युत उपकरणों को एक दूसरे में समानता क्रम में संयोजित किया जाता है। एंड वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत चुंबकीय प्रेरण की परिघटना है, तो फ्रेंड्स का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड होगा, कुंडली तथा चुंबक के बीच अपेक्षित गति के कारण कुंडली में प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न करना। किसी एसी जनित तथा डीसी जनित्र में एक मूलभूत अंतर है कि, तो इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स देखिएगा, एसी जनित्र में सर्पी वलय होता है, याद रखिएगा एसी जनित्र में सर्पी वलय होता है जिसे हम लोग स्लिप रिंग बोलते हैं, क्लियर है। वही बात करते हैं डीसी जनित्र में, तो डीसी जनित्र में दिक परिवर्तक होता है जिसे कम्यूटेटर कहते हैं, ये काफी अंतर वाला होता है, काफी अच्छा क्वेश्चन था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत फ्यूज तथा स्विच को संयोजित किया जाता है, तो फ्रेंड इसे हमेशा विद्युत में तार से किया जाता है जिसे गर्म तार भी कहते हैं। जब दो आवेशित वस्तुओं को संयोजित किया जाता है तब उसके बीच कोई धारा प्रवाहित नहीं होती यदि उसके बराबर है, तो फ्रेंड्स का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी विभव, क्लियर है, जिसे हम लोग पोटेंशियल भी कहते हैं। And very next question is now, विद्युत शक्ति व्यय करती है, तो हम लोग पढ़े हैं फ्रेंड्स पी इक्वल टू क्या होता है, वी बाई आई होता है, तो ऑप्शन नंबर हम लोग को ए पे क्लिक करना था। एंड वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतिरोध आर के किसी तार के टुकड़े को पांच बराबर भागों में काटा जाता है, इन टुकड़ों को फिर समांतर क्रम में समायोजित किया जाता है, तो यदि संयोजन का तुल्य आर वन है तो आर बाय आर वन पर अनुपात क्या होगा? तो फ्रेंड्स इसे अगर आप लोग सॉल्व किए होंगे तो इसका जो राइट आंसर आता है, देखिए मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ, अगर आप लोग सॉल्व किए तो आर वन रेशियो आर का रेशियो आता है वन बाय टू फाइव, लेकिन ध्यान दीजिए यहाँ पे लिख रहा आर बाय आर वन, यानी आर बाय आर वन लिख रहा था, तो यानी इसका जो राइट आंसर हो केवल यानी पच्चीस बाय वन होगा, यानी कि कहीं ना कहीं अगर आप कहीं पच्चीस रेशियो तो खाली पच्चीस वन लिखा सकता था। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखा जाए तो ऑप्शन नंबर फोर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, काफी अच्छा क्वेश्चन था ये। निम्नलिखित में कौन विद्युत परिपथ में विद्युत शक्ति का निरूपित नहीं करती है? तो चलिए मैं आप लोग को बताता हूँ। देखिए पी का क्या होता है फ्रेंड, डब्ल्यू बाय टी होता है ना, हम लोग पढ़े हैं। तो डब्ल्यू का फॉर्मूला क्या लिख सकते हैं, आई स्क्वायर आर टी, आप लोग पढ़े होंगे, और यहाँ पे टी है तो टी टी कैंसिल हो गया। तो देखिए एक फॉर्मूला आ गया आई स्क्वायर आर, तो पहला तो सही हो गया, क्लियर, यानी ये सही है। चलिए देखिए आई स्क्वायर है ना, तो इसको डबल टाइम हम लोग तोड़ देते हैं, आई I R, तो आई कर दिया हूँ और I R equal to हम लोग क्या लिख सकते हैं, भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आई भी, भी हो गया, यानी थर्ड भी हमारा सही हो जाएगा, क्लियर है। अब देखिए हम लोग क्या करते हैं, देखिएगा थोड़ा सा ध्यान से, ध्यान से यहाँ पढ़िएगा फ्रेंड्स। इसी के अकॉर्डिंग क्वेश्चन देखा है तो इसका जो right answer option number B होगा, यानी कि I R square नहीं होता, ये आई स्क्वायर आर होता है। नेक्स्ट देखिए, दो चालक जिसके पदार्थ लंबाई तथा व्यास समान है, किसी परिपथ में बराबर विभवांतर के आर पर पहले श्रेणी क्रम में और फिर समांतर क्रम में समायोजित किया जाता है, तो श्रेणी क्रम और समांतर संयोजन में उत्पन्न ऊष्माओं का अनुपात क्या होगा? तो फ्रेंड्स इसे आप लोग सॉल्व किए होंगे, तो इसका जो राइट आंसर आता है वन रेशियो फोर आएगा, वन रेशियो फोर आएगा, क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी तार की लंबाई और उसके अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल दुगना कर दिया जाए तो प्रतिरोध क्या होगा? तो फ्रेंड्स ये अपवर्तित रहेगा, यानी कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा इस पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक एम्पियर बराबर होता है, तो चलिए काफी इजीएस्ट क्वेश्चन था ये, हम लोग जानते हैं। देखिए विद्युत धारा आई इक्वल टू क्या होता है, क्यू बाई टी होता है, और क्यू का ऐसे मतलब क्या होता है, कुलोम, और समय का क्या होता है, सेकंड, तो कुलोम पर सेकंड हो गया, यानी ऑप्शन नंबर थर्ड हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के मूव ऑन करते हैं। किसी परिपथ में विद्युत धारा की दिशा होती है, तो प्रेरित विद्युत धारा की दिशा की बात करते हैं तो हमेशा फ्लेमिंग के दक्षिण हस्त नियम होते हैं, यानी कि फ्लेमिंग के राइट हैंड रूल होते हैं। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की इकाई क्या होती है? तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर होना चाहिए, देखिए विद्युत क्षेत्र के तीव्रता यानी मैग्नेटिक फील्ड ऑफ स्ट्रेंथ जो होता है वह एम्पियर पर मीटर होता है, जिसे हम लोग टेस्ला कहते हैं। तो ऑप्शन में टेस्ला तो नहीं है, तो फ्रेंड्स का टेस्ला होना चाहिए, तो इसे मैं स्किप करता हूँ, वैसे टेस्ला होना चाहिए था, ठीक है। अब कंफ्यूजन में इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर आधारित उपकरण है, तो विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पे जो है विद्युत जनित्र होता है, विद्युत जनित्र होता है। किसी धनात्मक आवेशित कण को पश्चिम की ओर प्रक्षेपित करने पर किसी चुंबकीय क्षेत्र द्वारा उत्तर की ओर विक्षेपित हो जाता है, तो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या हो गई, तो अधोमुखी हो गई। ये एनसीईआरटी का क्वेश्चन था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, चुंबकीय बल रेखाएँ। तो फ्रेंड्स का right answer option number B होगा, कभी भी एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करती है, ठीक है, never intercept each other. Next question, घरेलू परिपथ में हरा प्लास्टिक अच्छत वाला तार क्या होता है? तो ये हम लोगों को पढ़ाए थे, भूसंपर्क तार होगा। And next question is now, किसी परिपथ में प्रतिरोध को परिवर्तित करने वाले प्रयुक्त उपकरण क्या कहलाता है? तो फ्रेंड्स का जो राइट आंसर होगा रियोस्टेट, जिसे हम लोग धारा नियंत्रक कहते हैं। किसी परिपथ में धारा मापने के लिए ए मीटर को संयोजित करते हैं। तो फ्रेंड्स ए मीटर को हमेशा श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं। चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ चुंबक के किस ध्रुव से निर्गत होती है और किस ध्रुव से विलीन होती है? तो फ्रेंड्स ये उत्तरी ध्रुव से निर्गत होती है और दक्षिण से विलय हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी विद्युत स्त्री को जब 220 वोल्ट मेंस के साथ संयोजित किया जाता है तो 4 एम्पियर की धारा खींचता है, तो इसका प्रतिरोध ज्ञात करना था। तो हम लोग जानते हैं ओम का नियम से V equal to क्या होता है, I R होता है, क्लियर है। तो फ्रेंड्स are का वैल्यू निकाल सकते हैं, क्या होगा 220 बाई I का वैल्यू कितना था, 4 था, तो इससे आप लोग सॉल्व करते थे फाइव पचास ओम आ जाएगा। तो option number one A C यानी 55 ओम। प्रेरित विद्युत वाहक बल का इकाई क्या होता है? तो फ्रेंड्स का जो right answer option number B होगा, वोल्ट होता है। काफी अच्छा क्वेश्चन था ये। धारावाहिक कुंडली कैसा व्यवहार करता है? तो फ्रेंड्स ये चुंबक की तरह ही होता है, ऑप्शन नंबर ए होना चाहिए, होना क्या कंफर्म है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी चुंबक बनाने हेतु प्रयुक्त किया जाने वाला उत्तम पदार्थ क्या है? तो फ्रेंड्स आप लोग पढ़े थे, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, नर्म लोहा। कौन सा फ्लेमिंग के वामहस्त नियम से संबंधित नहीं है? तो आप लोगों को पढ़ाए थे फ्रेंड्स फादर मदर और चिल्ड्रेन ऐप, तो इसमें देखिए प्रतिरोध नहीं होता, तो ऑप्शन नंबर ए हो गया। दायां हस्त अंगुष्ठ नियम को और किस नाम से जाना जाता है? तो फ्रेंड्स मैक्सवेल के कॉर्क स्क्रू नियम कहते हैं, क्लियर है। तो ये रहा था हमारा क्वेश्चन फिजिक्स का। चलिए मैं आप केमिस्ट्री के क्वेश्चन की स्टार्ट करता हूँ। क्वेश्चन नंबर वन, तो देखिए मैं आप लोगों के सामने बताते जाता हूँ। F E two O three plus two A L. तो फ्रेंड्स दी गई अभिक्रिया कैसा है? तो इसमें आप लोग देखेंगे यह विस्थापन अभिक्रिया, यानी जिसे हम लोग बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन था ये। ऑप्शन इसमें देखते हैं फ्रेंड्स, इसमें ये क्वेश्चन पूछा कौन सा रिड्यूस हो रहा, तो सी यू ओ यानी कि ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, साग सब्जियों का विघटित होकर कंपोस्ट बनना किसका उदाहरण है? तो इसका जो right answer option number third होगा, उष्माक्षेपी अभिक्रिया का होगा। निम्नलिखित में से सात से कम पीएच मान किसका होगा? तो एच सी एल यानी जठर रस का होगा। नेक्स्ट, बेमेल ऑक्साइड को निकालिए। देखिए सबसे पहले आप लोग एक काम कीजिएगा, सोडियम का वन होता है लास्ट में, सल्फर का कितना होता है फ्रेंड्स सिक्स होता है, और क्या है कॉपर का दो होता है, कैल्शियम का भी दो होता है। तो देखिए जिसमें वन टू थ्री तक आता है उसे हम लोग बोलते हैं मेटल, और जिसमें अधिक आता है उसे बोलते हैं बेस। तो एस ओ टू हो गया इसका राइट आंसर। अम्ल वर्षा का पीएच मान क्या होता है? तो फाइव पॉइंट सिक्स से कम होता है। दांत का एनामेल में क्या रहता है? तो फ्रेंड्स आप लोग पढ़े होंगे कैल्शियम फॉस्फेट होता है।
कौन सा उदाहरण उदासीनीकरण अभिक्रिया यानी कि नहीं है बोल रहा, तो यानी कि देखिए इसमें नहीं के लिए बोल रहा, तो जिसमें एसिड और बेस नहीं है, तो फ्रेंड्स ऑप्शन के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो ऑप्शन नंबर थर्ड हो गया। बेकिंग सोडा के उत्पादन में प्रयोग होता है, तो फ्रेंड्स इसमें अकॉर्डिंग देखा जाए उत्पादन में किसका प्रयोग होता है, तो N A two C O three का प्रयोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी कोई विलयन अंडे को पिसे हुए कवच से अभिक्रिया कर ऐसा गैस एक उत्पन्न करता है जो चूने के पानी को दूधिया बनाता है, इस विलयन में क्या उपस्थित होता है? तो फ्रेंड्स का right answer option number B होगा, एच सी एल। उभयधर्मी ऑक्साइड का उदाहरण है, तो फ्रेंड्स आप लोगों को मैं बताया था A L two O three होता है, फिर जेड एन ओ भी होता है। क्लियर है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड हो गया। कौन धातु जल के साथ बिल्कुल अभिक्रिया नहीं करता? तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखा जाए तो कॉपर, सिल्वर, सोना, इनमें से सभी हो जाएगा। कौन अधातु एक तरल भी है? तो आप लोग को ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखा जाए तो ब्रोमीन एक तरल भी होता है। अभिक्रियाशीलता के अनुसार धातुओं को कितने समूहों में वर्गीकृत किया गया? तो मैं आप लोग को बताया था अभी तीन समूहों में वर्गीकृत किया गया। सिनेबार किसका अयस्क होता है? तो मैं आप लोग को बताया था फ्रेंड्स सिनेबार जो होता है वह पारा का होता है। काफी अच्छा क्वेश्चन था। एक्वा रेजिया का एक ताजा रूप प्रस्तुत करता है जो सांद्र एच सी एल और एच एन ओ थ्री का भाग होता है। फ्रेंड्स मैं आप लोग को बताया था यह सांद्र एच एन ओ थ्री का, यहाँ देखिए एच एन ओ थ्री का एक भाग होता है, ठीक है, और एच सी एल का ये तीन भाग होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो गया क्या, एच सी एल और एच एन ओ थ्री का बोल रहा था, तो ऑप्शन नंबर बी हो गया जो कि थ्री रेशियो वन होगा। नेक्स्ट, एनोड सॉरी एनोडीकरण एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें एल्युमिनियम की मोटी ऑक्साइड की परत चढ़ाई जाती है, तो इसका ऑप्शन नंबर होगा थर्ड। कौन आयनिक यौगिक नहीं है? तो फ्रेंड्स ऑप्शन के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो कार्बन टेट्राक्लोराइड एक आयनिक यौगिक नहीं है। कॉपर तनु किसके साथ अभिक्रिया नहीं करता? तो काफी अच्छा क्वेश्चन था फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कॉपर के तनु H two S O four यानी कि सल्फ्यूरिक एसिड के साथ यह अभिक्रिया नहीं करता है। क्लियर है? एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, के विभिन्न रूप चूना पत्थर, चौक तथा संगमरमर है, तो कैल्शियम कार्बोनेट होगा जिसे हम लोग चौक भी कहते हैं। क्लियर है? तो सी ए सी ओ थ्री होगा राइट आंसर इसका। एंड वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन, अयस्कों में उपस्थित अशुद्धि क्या कहलाता है? तो अयस्कों में जो उपस्थित अशुद्धि होती है इसे हम लोग बोलते हैं गैंग बोलते हैं। एल्किन का सूत्र लिखना था, ओ सॉरी एल्किन कौन है? तो एल्किन का हम लोग सूत्र जानते हैं friends C N H two N plus two होता है। तो हम लोग देखेंगे कहाँ पे डबल से टू मोर है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड हो गया। एथेन का आणविक सूत्र सी टू एच सिक्स है, इसमें आबंधन होगा यानी कोवैलेंट बॉन्ड हो रहा। तो चलिए इसका स्ट्रक्चर बना लेते हैं हम लोग। देखिए फ्रेंड्स, तो स्ट्रक्चर अगर हम लोग बनाए हैं ना, तो देखिए अब आप लोगों को काउंट करना है कितना है इसमें। देखिए one two three four five six seven, तो इसका right answer option number B हो गया सेवन। तो चलिए आप लोग सेवन क्लिक किए होंगे आई होप. नेक्स्ट, ब्यूटेनॉन एक चतुर्कार्बनिक यौगिक है जिसका प्रक्रियात्मक समूह क्या होता है? देखिए नॉन आता है तो आप लोगों में पढ़ाया था कीटोन होता है।
एल्केन का सामान्य सूत्र क्या होता है? तो अभी मैं आप लोगों के सामने लिखा था C N H two N plus two. कौन क्लोरीन के साथ प्रतिस्थापन उत्पाद देता है? फ्रेंड्स, इसका जो राइट आंसर होना चाहिए, देखिए इसमें जो होता है ना एल्केन ही देता है, तो एल्केन आप लोग खोजिए कहाँ पर है, तो ऑप्शन नंबर ए हो गया। क्लियर है? एंड नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। चलिए, वह यौगिक जो नीला लिटमस को लाल बना देता है तो वो अम्ल होता है। तो अम्ल अगर देखा जाए तो ऑप्शन नंबर फोर में C S three C O H, तो इस राइट आंसर फोर्थ हो गया। कौन सा जोड़ी अपरूपता की परिघटना दर्शाती है? तो चलिए ऑप्शन नंबर इसका होगा बी, जो कि ग्रेफाइट और हीरा होगा। सुगंधित पदार्थ है, तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखा जाए तो एस्टर एक सुगंधित पदार्थ होते हैं। नेक्स्ट, NaOH के साथ उपचार हेतु एस्टर, एल्कोहल और कार्बोक्सिलिक अम्ल का सोडियम लवण में परिवर्तित होते हैं, इसे क्या कहते हैं? तो फ्रेंड इसे हम बोलते हैं एस्टरीकरण बोलते हैं। नेक्स्ट, हमें ज्ञात 118 तत्वों में से कितने तत्व प्रकृति में पाए जाते हैं? तो 94 होगा इसका right answer. And next question, आधुनिक आवर्त सारणी के नियम के अनुसार तत्वों के गुणधर्म उसके परमाणु संख्या के आवर्त फलन होते हैं। तत्वों का आधुनिक वर्गीकरण के आविष्कार पर आधारित है। तो फ्रेंड्स उसका आधुनिक वर्गीकरण हेनरी मोस्ले के आविष्कार पर आधारित है। निम्नलिखित में कौन उपधातु है? तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखा तो सिलिकॉन होगा। एक एम आवर्त सारणी का तेरहवां समूह में स्थित है, इसका क्लोराइड का सूत्र क्या होगा? फ्रेंड्स मैं आप लोग को बताना, देखिए एम है ये क्लोराइड में लिखना है, तो तेरहवां समूह में अगर आता है ना तो उसका वैलेंसी थ्री होगा, क्लोराइड का वन होता है। आप क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करिए, देखिए एम सी एल थ्री होगा राइट आंसर, तो यानी ऑप्शन नंबर क्या हो गया, M C L three, option number third होगा, M C L three. Sodium, magnesium, aluminium, phosphorus आवर्त सारणी के तृतीय आवर्त में स्थित है, कौन अम्लीय ऑक्साइड बनाता है? तो देखिए सोडियम का वन होता है वैलेंसी, मैग्नीशियम का टू होता है, एल्युमिनियम का थ्री होता है और फास्फोरस का होता है फाइव। तो फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बताया था जिसका वन टू थ्री होता है वह क्षार बनाता है यानी बेसिस बनाता है, और जिसका मोर देन फोर फोर होता है तो वो होता है अम्लीय। तो इसका राइट आंसर होगा फाइव वाला, यानी कि फास्फोरस होगा right answer, option number fourth. Next question, तत्व फ्लोरीन तथा क्लोरीन आवर्त सारणी के समूह सत्रह में है, इसमें कौन सबसे बाहरी कोशिकाओं में फ्लोरीन तथा क्लोरीन के साथ कि कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? तो काफी इजिस्ट क्वेश्चन था ये, कितने इलेक्ट्रॉन होंगे बाहरी, तो देखिए एफ नाइन होता है, चलिए दो और सेवन। बात करते हैं क्लोरीन का, तो देखिए दो आठ सात, तो लास्ट में कितना आ रहा फ्रेंड्स, सात आ रहा। तो इसका ऑप्शन के अनुसार देखा तो ऑप्शन नंबर बी होगा सात। किसी कोष में इलेक्ट्रॉनिक अधिकतम संख्या किस सूत्र पर आधारित होता है? तो टू एन स्क्वायर जो बोर मॉडल ने दिया था, तो ऑप्शन नंबर थर्ड होगा। आवर्त सारणी में एक आवर्त में तत्वों की परमाणु त्रिज्या के बारे में कौन सा कथन सही है? तो मैं आप लोगों को बताया था आवर्त में बाएं से दाईं ओर जाने पर यह घटता है, घटता है।
नेक्स्ट, न्यूलैंड के अष्टक नियम के अनुसार दो सदृश गुणों वाले तत्वों के बीच एक्स तत्व होते हैं, मान लेते हैं। तो फ्रेंड्स इसमें आठ होता है, सारे गामा पा धानी सा, ये रहा। चलिए मैथमेटिक्स का भी क्वेश्चन मैं आप लोग के सामने डिस्कस कर देता हूँ, डायरेक्टली आंसर ही बता देता हूँ फ्रेंड्स, ताकि आप लोग कम समय में अपना आंसर को मिला लीजिए। तो चलिए देखिए, अगर आप लोग इसको सॉल्व करते हैं मैथमेटिक्स को तो इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर थर्ड आएगा। और बात करें ये जो मैथमेटिक्स था तो फ्रेंड्स इसमें भी अगर आप लोग सॉल्व करते हैं तो ऑप्शन नंबर ए आएगा, यानी कि फिफ्टी आएगा। तीन संख्याओं का समूह अनुपात तीन अनुपात, तो फ्रेंड इसे भी अगर आप सॉल्व करते हैं तो ऑप्शन नंबर थर्ड आएगा। ए और बी है, तो अगर इसे आप लोग सॉल्व किए होंगे तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर आया होगा ऑप्शन नंबर फोर आएगा, अस्सी दिन। लघुत्तम समापवर्तन की बात करते हैं तो इसका सॉल्व करने पर अस्सी चार चौरासी यानी कि ऑप्शन नंबर थर्ड ही आया होगा। देखिए ये क्वेश्चन काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन था और काफ़ी अच्छा था ये, तो इसे अगर आप सॉल्व किए होंगे तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर फोर्थ आया होगा, यानी कि छः। देखिए ये क्वेश्चन काफ़ी अच्छा था, क्या बोल रहा हल नहीं, क्या बोल रहा था, बहुत सारे हल है, तो ऑप्शन नंबर ए होगा एटी सेवन। तो एटी सेवन को भी अगर आप लोग सॉल्व किए होंगे तो इसका राइट आंसर आएगा यानी कि चार और दस, यानी कि सोलह पच्चीस। ये त्रिभुज का क्षेत्रफल की था। तो फ्रेंड्स इसमें अगर आप लोग सॉल्व किए होंगे, देखिए एक त्रिभुज था ए बी सी था ये, मैं चलिए कुछ कुछ सॉल्व करता हूँ। ए बी सी था और इसमें पी क्यू आर एस था, यहाँ मान लीजिए पी है, ये क्यू है, ये आर है, तो इसमें भी एक त्रिभुज बनाया हूँ। तो क्या बोला पी क्यू आर, तो पी क्यू आर का देखिए वन रेशियो हो रहा और इसका, तो इसका right answer one ratio four होना चाहिए था, यानी ऑप्शन नंबर देखिए वन रेशियो फोर कहाँ पे, टू पे होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, तो कॉट ए यानी कि इसका फॉर्मूला काफ़ी इजी था फ्रेंड्स। तो देखिए कॉट ए बराबर बी बाई ए है, तो हम लोग जानते हैं cos theta equal to sorry cot theta equal क्या था, कॉस थीटा बटा साइन थीटा। तो यहाँ पे देखिए बी प्लस ए लिखना था आप लोग को और बाई लिखना था बी माइनस ए, यानी ऑप्शन नंबर फोर्थ। पहले दस विषम पूर्णांकों का माध्य क्या होगा, तो पहली दस विषम, तो विषम संख्याओं का पूर्णांक बोलता है ना, तो वही लिखा है, तो दस है तो दस ही होगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी त्रिभुज एबीसी में भुजा एबी का मध्य बिंदु डी है। चलिए देखिए मैं सॉल्व करता हूँ। एबीसी है फ्रेंड, इसका क्या हो रहा है, भुजा एबी का मध्य बिंदु डी है तथा एसी का मध्य बिंदु क्या है, ई है। अब क्या लिख रहा है, डी का वैल्यू कितना दे रहा है, चार है। तो फ्रेंड बीसी का निकालना था, आप लोग पढ़े होंगे ये जो बीसी होता है इसका डबल टाइम्स होता है, यानी कि आठ हो गया राइट आंसर, तो ऑप्शन नंबर थर्ड हो गया, यानी कि एट सेंटीमीटर। चलिए ये आप लोग सॉल्व किए होंगे, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था। ये पुट करना था वैल्यू, तो देखिए वाई का वैल्यू आप लोग को टू पुट करना था, यहाँ पे थ्री पी हो गया माइनस टू। तो फ्रेंड्स अगर आप लोग थ्री पी का वैल्यू निकालते हैं तो फोर आ रहा था, क्लियर है। आप पी का वैल्यू अगर निकालते हैं तो फोर बाई थ्री आता, तो यानी कि ऑप्शन नंबर बी।
नेक्स्ट, चलिए नेक्स्ट देखता हूँ क्या है। शून्य फाइव और फोर बहुपदी है तो हम लोग पुट करके देखेंगे, तो ऑप्शन नंबर थर्ड में पुट करके देखेंगे तो दोनों में जीरो आ जाएगा, तो right answer option number third होगा। देखिए ये क्वेश्चन काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था। टेन फाइव, देखिए फाइव और एटी फाइव को जोड़िए नाइन्टी आ गया, ट्वेंटी फाइव और सिक्सटी फाइव को जोड़िए नाइन्टी आ गया, अब फोर्टी फाइव का क्या होता है वन, तो फ्रेंड्स वन वन वन, तो थ्री को वन से गुना कितना है वन आंसर, तो इसका राइट आंसर थर्ड होगा। कौन सा समीकरण हल नहीं है, तो देखिए पुट करके आप लोग देखिए पहला वैल्यू पुट करते तो फाइव इक्वल आ जाएगा, बात करते सेकेंड ऑप्शन पुट करते तो देखिए माइनस फोर प्लस नाइन ये भी आ जाएगा, यानी फाइव के इक्वल आ गया, फोर टू जा एट माइनस थ्री ये भी आ जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर्थ होगा। देखिए यानी कि टू है एक्स के पे वन पुट किया हूँ प्लस थ्री और वाई के पे सेवन पुट करता हूँ, देखिए कितना रहा टू प्लस ट्वेंटी वन यानी कि ट्वेंटी थ्री जो कि गलत हुआ है, तो इसका right answer option number fourth होगा। सी का वह मान जिसके लिए समीकरण A x square plus B x plus C बराबर जीरो के मूल बराबर मूल है। तो फ्रेंड्स आप लोगों को कुछ नहीं करना है, देखिए B square minus four A C equal to zero कर देना था, ठीक है। और आप लोग अगर सॉल्व किए होंगे तो बी स्क्वायर का वैल्यू आएगा फोर ए सी आया होगा, ठीक है। हम लोग को सी का निकालना था तो आप लोग सिंपल वे में निकाल सकते हैं B square by four A, तो राइट आंसर हो गया B square by four A, तो ऑप्शन नंबर बी। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट, चलिए इसे अगर आप लोग सॉल्व किए होंगे तो फ्रेंड्स इसका right answer option number B आया होगा, ठीक है। अब देखिए ये समांतर श्रेणी का क्वेश्चन था, तो देखिए जब भी लीनियर पेयर में होता है तो उसे हम लोग बोलते हैं अर्थमेटिक प्रोग्रेशन। तो फ्रेंड तीन अगर समूह दिया रहता तो हम लोग जो डबल मिड में रहता है उसका डबल टाइम्स कर देते हैं, तो टू इंटू यानी फोर के माइनस सिक्स कर देना था और फर्स्ट और थर्ड को जोड़ देते हैं, तो थ्री के और के यानी फोर के हो गया और यहाँ पे जीरो आ जाता है। तो फ्रेंड्स अगर आप लोग सॉल्व करते हैं तो देखिए अगर आप लोग सॉल्व करते हैं तो क्या आता है, देखिए एट के में से फोर के यानी फोर के इक्वल टू ट्वेल्व आ गया, तो के का वैल्यू फ्रेंड्स कितना आ रहा है थ्री आ रहा, तो ऑप्शन नंबर हमारा थ्री आंसर था। चलिए अच्छा था। दो समांतर श्रेणी के बराबर सार्व अंतर है, तो किसमें एक सॉरी किसी का पहला पद तीन है तथा दूसरे का पहला पद आठ है, तो दोनों का अंतर निकालना था, पाँच हो गया। फ्रेंड्स इसमें सरेखी आप लोगों को निकालना था, सॉल्व किए होंगे तो ऑप्शन नंबर वन आया होगा। देखिए ये आप लोग ट्रिपलेट यूज किए होंगे, मैं काफ़ी बताया था, तो ऑप्शन नंबर सात आया होगा, पच्चीस बारह सात। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन काफ़ी अच्छा था, क्या बोल रहा था देखिए alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha का मान निकालना था। तो फ्रेंड्स इसे अगर आप लोग सॉल्व किए होंगे तो देखिए alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha यानी कि दो का गुणांक जो होता है, ये आप लोगों को मैं बताया था, ये जो फार्मूला होता है देखिए मैं सबसे पहले आप लोगों को पढ़ाया था अल्फा बीटा प्लस गामा, ये तीस का जो फार्मूला होता है माइनस बी बाय ए होता है, क्लियर है। बात करें डबल गुणांक यानी अल्फा बीटा, बीटा गामा और गामा अल्फा, इसका होता है सी बाय ए होता है, ठीक है। और वही अगर तीनों का मल्टीप्लाई बोलता है अल्फा बीटा गामा तो फार्मूला होता है माइनस डी बाय ए होता है। तो हम लोग को ऑप्शन नंबर बी वाला पूछा था, तो क्या होता है सी बाय ए, तो सी क्या कितना था माइनस फोर्टीन था और एक यहाँ पे दो था, तो इसे कैंसिल करते थे माइनस सेवन इसका राइट आंसर आता। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखा तो माइनस सेवन राइट आंसर होता।
चलिए, ये क्वेश्चन काफ़ी अच्छा था। देखिए आप लोग इसमें क्या करना था फ्रेंड्स, थ्री पर पावर टेन कॉमन ले लेना था। तो अब देखिए यहाँ क्या बचता, थ्री पर पावर थ्री माइनस वन। तो चलिए देखिए थ्री पावर थ्री रहने दिए और थ्री पावर थ्री में से वन गया ट्वेंटी सिक्स। और हम लोग यहाँ पे देखना था ट्वेंटी सिक्स किस टेबल से करता है, तो देखिए थर्टीन से भी करता है ये और टू से भी करता है, और थ्री ऑलरेडी दिया हुआ था, तो देखा जाता तो ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाता है इसका राइट आंसर। चलिए ये क्वेश्चन क्या था, त्रिज्या खंड का परिमाप निकालना था, जो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन था। फ्रेंड्स आप लोग सॉल्व किए होंगे। देखिए सबसे पहले आप लोग को इस टाइप से आप लोग को एक सॉल्व करना था, क्लियर है। एक हम लोग यहाँ पे सेक्टर बना दिए थे जो कि आप लोग को पेरीमीटर के रूप में सेक्टर बनाना था। तो हम लोग जानते हैं फॉर्मूला क्या होता है, ninety by three sixty, clear है। अब इंटू क्या होता है, टू पाई आर, क्लियर है। अब देखिए इसमें देखिए ये त्रिज्या ये त्रिज्या डबल टाइम्स हो रहा था, प्लस टू are करना था। तो देखिए नाइन्टी को फोर टाइम्स करेंगे, ये कैंसिल हो गया। अब देखिए ये टू को इससे कैंसिल करें, ये कैंसिल हो गया। अब बात करते हैं पुट करते हैं। तो देखिए सिंपल वे में पुट कर देता हूँ, देखिएगा फ्रेंड्स सिंपल वे में अगर आप लोग इसे पुट करते हैं ना, तो देखिए सॉरी मिस्टेक हो रहा था, मैं आप लोगों को बता देता हूँ। देखिए नाइन्टी बाई मिस्टर, देखिए आप लोग क्या करना था, आ जाना, हाँ नाइन्टी बाई थ्री सिक्सटी करना था इंटू टू पाई आर. तो टू पाई का वैल्यू आप लोगों को पता है क्या होता है, बाईस बट्टा सात होता है, और आर का वैल्यू कितना दिया था, टेन पॉइंट फाइव दिया था, प्लस टू are करना था। तो फ्रेंड्स सॉल्व करने पे ट्वेंटी वन आता, क्लियर है। तो चलिए देखिए नाइन का टेबल में फोर टाइम्स कर जाता, फिर टू का टेबल में टू टाइम्स कर जाता, ये टू का टेबल में इलेवन टाइम्स कर जाता। अब देखिए सेवन का टेबल में आता आपका वन पॉइंट फाइव टाइम्स कर जाता, क्लियर है। अब वन पॉइंट फाइव इसे सॉल्व अगर आप लोग पूरा करते हैं तो इसका जो राइट आंसर आएगा, रुकिए मैं फ्रेंड्स सॉल्व करता हूँ। फ्रेंड्स ये काफ़ी ईजिएस्ट क्वेश्चन था, मैं मिस्टेक कर रहा था। देखिए आप लोग यहाँ पे क्या त्रिज्याखंड का परिमाप निकालना था और यहाँ पे एंगल सिक्सटी डिग्री दिया था, तो हम उसका फॉर्मूला यूज करना था ना, यानी थ्री सिक्सटी बाय इतना हम लोग को यूज करना था two pi r, two pi value क्या होता है बाईस बट्टा सात होता है, और आर का वैल्यू टेन पॉइंट फाइव दिया था। तो इसे अगर आप लोग सॉल्व किए होंगे तो इलेवन सेंटीमीटर आ गया राइट आंसर। देखिए ये क्वेश्चन था, मेरे माइंड में ये चल रहा था। देखिए सात सेंटीमीटर त्रिज्या वाला वृत्त का एक चतुर्थांश का परिमाप ज्ञात करें। तो देखिए इसके लिए मैं क्वेश्चन वही बता रहा था। देखिए नाइन्टी बाई थ्री सिक्सटी कीजिएगा, क्लियर है, into two pi r, two pi का वैल्यू क्या होता है बाईस बट्टा सात होता है, और आर का वैल्यू सात दिया होता है, इंटू टू are होता है, यानी सात सात चौदह हो गया। कैंसिल कीजिए आप लोग, देखिए ये भी कट गया, ये भी कट गया, टू का टेबल में ये इलेवन टाइम्स कटेगा, तो twenty five centimetre right answer हो गया इसका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव ऑन करता हूँ। देखिए किसी घन का आयतन और किसी गोलक का आयतन का अनुपात जो कि घन के अंदर ठीक ठीक बैठ जाता है, तो आप लोग इसे देखिएगा फ्रेंड्स, का right answer option number A होगा।
चलिए मैं ऑप्शन ही केवल बता रहा हूँ फ्रेंड्स। देखिए फोर रेशियो फाइव होगा और अगर आप लोग इसे सॉल्व किए होते ऑप्शन नंबर बी आता। देखिए वास्तविक नहीं है तो देखिए ऑप्शन नंबर ए आता, सॉरी बी। और अगर इसे आप लोग सॉल्व किए होंगे तो इसका right answer option number third आता, जो कि वन फोर था। और अगर आप लोग इसे सॉल्व किए होंगे तो रूट सेवन आएगा। नेक्स्ट साइन थीटा का इसमें फ्रेंड्स फोर्टी फाइव डिग्री पुट करना था, तो इसे अगर आप लोग सॉल्व करते तो वन बाय टू आता। और बात करें इसका तो ये तो काफ़ी ईजिएस्ट क्वेश्चन था, ऑप्शन नंबर बी होता राइट आंसर। समचतुर्भुज के विकर्ण तो one into half into D one into D two कर दीजिए सिंपल वे में फ्रेंड्स, काफ़ी ईजिएस्ट क्वेश्चन था। यानी कि कितना मान थ्री यानी ट्वेंटी फोर क्या निकालना प्रत्येक भुजा की लंबाई, तो आप लोग ट्रिपलेट यूज कर सकते थे वैसे। देखिए आप लोग आठ था ये यानी कि चार कर दीजिए, तीन यानी पाँच हो गया राइट आंसर ऑप्शन नंबर फोर। अगर आप लोग इसे सॉल्व किए होंगे तो इसका right answer tan sixty degree आया होगा। बेलनाकार फ्रेंड इसे भी अगर आप सॉल्व किए तो ऑप्शन नंबर थर्ड आया होगा। देखिए ये क्वेश्चन काफ़ी अच्छा था, तो इसे अगर आप लोग सॉल्व किए होंगे तो ऑप्शन नंबर जो आता थर्ड। बात करें इसे फ्रेंड्स आप लोग देख लीजिए क्या क्या आ रहा है, आप लोग उसके अकॉर्डिंग बताइएगा, ठीक है। चलिए आते हैं हम लोग बायोलॉजी में। देखिए बायोलॉजी का मैं क्वेश्चन डिस्कस कर देता हूँ। प्रकाश संश्लेषण का भंडार उत्पाद करता है, तो चलिए मैं आप लोगों के सामने पूरा बताते जाता हूँ। चलिए देखिए इसका right answer option number A glucose. स्वयंपोषी पोषक के अंतर्गत आते हैं तो हरे पौधे आएंगे। परपोषी जीव का उदाहरण है तो फीता कृमि होगा। अधिकतम एटीपी के दौरान उत्पादित होता है तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर होगा किन्वन नहीं, इसका राइट आंसर ट्राई कार्बोक्सिलिक अम्ल चक्र में। कोशिकाएं जो रक्त को हृदय से शरीर के विभिन्न अंगों तक पहुंचाते उसे हम बोलते हैं धमनी। पायरुवेट का भोजन द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड, जल तथा ऊर्जा का उत्पादन माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। पौधों में जल तथा खाद्य सामग्रियों का परिवहन किसके द्वारा होता है? तो जल का जाइलम के द्वारा और खाद्य पदार्थ का फ्लोएम के द्वारा होता है। मनुष्य के उत्सर्जन तंत्र की इकाई क्या होता है फ्रेंड्स? नेफ्रॉन होता है, सही है। नेक्स्ट, पौधों में उत्सर्जन होता है तो पत्ते गिरने के जरिए भी होता है, तना अलगलन के जरिए भी होता है, यानी कि वन और टू। पौधों में क्या लिखा, तना की वृद्धि में सहायता करने वाला हार्मोन्स कौन सा है? तो राइट आंसर ऑक्सीन होगा। मानव शरीर की तंत्रिका इकाई क्या है? तो न्यूरॉन होगा फ्रेंड्स। मस्तिष्क किसके लिए उत्तरदायी है? तो इसका राइट आंसर इनमें से सभी। दो न्यूरॉनों के बीच के अंतराल को क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स राइट आंसर सिनेप्स होगा। पाचन द्वारा एमिनो अम्ल प्रस्तुत होता है तो प्रोटीन के द्वारा होता है। अमीबा में प्रजनन की विधि क्या है? तो अमीबा में प्रजनन की द्विखंडन विधि होती है। कौन पुनर्जनन विधि द्वारा जनन करता है? तो फ्रेंड इसमें जो राइट आंसर पुनर्जनन प्लेनेरिया होगा।
चलिए नेक्स्ट कौन सा जीव मुकुलन द्वारा उत्पन्न जनन करता है? तो ईस्ट और हाइड्रा दोनों होगा। ब्रायोफिलम की प्राकृतिक विधि द्वारा कायिक संवर्धन पत्ता कलिका द्वारा होता है। उद, क्या लिखा? उद्विकास प्राकृतिक वर्ण के कारण यह परिकल्पना दिया था, चार्ल्स डार्विन ने दिया था। किसी फूल के एंथर में स्थित होता है तो फ्रेंड्स परागकण होता है। कौन आवश्यक रूप से ना कैंसर जन्य और ना ही किसी प्रकार के कैंसर होता है? देख लीजिए फ्रेंड्स, आप लोगों को खुद कमेंट बॉक्स में आप लोग लिखना है आप लोग आंसर। मानव के त्वचा कैंसर का प्रमुख कारण सूर्य से निकलता हुआ पराबैंगनी किरण का विकिरण होता है। चलिए ये क्वेश्चन था आप लोग का, देख लीजिए, ये रहा फ्रेंड्स। और आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कैसा लगा आप लोग को। और मैं आप लोग के देखिए मैं लास्ट में दो बता देता हूँ। देखिए क्या लिख रहा, मानव शरीर में सबसे संतुलित वृद्धि का प्रबंधन कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा का मेटाबॉलिज्म किसके द्वारा होता है? तो फ्रेंड थायराइड ग्रंथि यानी कि थायरोक्सिन के द्वारा होता है ये। अग्नाशयी रस में रहने वाले एंजाइम क्या होता है? तो एल टी मार दीजिए यानी कि ट्रिप्सिन और एमाइलेज होगा। तो ये रहा आप लोगों का क्वेश्चन। चलिए thank you so much, please subscribe my YouTube channel move on study. और फ्रेंड्स आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखेंगे आप लोगों का कितना मार्क्स गेन हो रहा। चलिए thank you so much, thank you so much.